Hello everyone, hope you are all fine. So आप सबके लिए गुड न्यूज़ वो ये है कि high court of Jammu and Kashmir and Ladakh at Srinagar उन्होंने एडवर्टीजमेंट 2024 जो निकाली है उसमें 283 पोस्ट एडवर्टाइज की गई है। इन पोस्ट में हम देखेंगे कौन से बच्चे एलिजिबल हैं, इसका सिलेबस क्या रहने वाला है और ये जो पोस्ट होंगी इसका जो क्राइटेरिया रखा गया है, जो सिलेबस रखा गया है वो डिफरेंट है from that of JKSSB जो सिलेबस है या उसका जो क्राइटेरिया उससे बिल्कुल डिफरेंट है। ये सारी चीज़ें जो होंगी वो डिस्कस करेंगे। डेट ऑफ एप्लीकेशन कब से स्टार्ट करेंगे बच्चे फॉर्म भरना, लास्ट डेट क्या रहेगी और इसमें फ़ी कितनी रहेगी, सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करते हैं। सो स्टार्ट करते हैं जो हमारी नोटिफिकेशन है, इसमें कौन कौन सी पोस्ट है जिसके लिए इन्होंने एडवर्टीजमेंट निकाली है। तो सबसे पहले बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट है वो है जूनियर असिस्टेंट लेवल फोर की पोस्ट है ये। नेक्स्ट जो है वो है स्टेनोटाइपिस्ट की है। इसी तरह से थर्ड वन जो है वो सिस्टम ऑफिसर और फोर्थ सिस्टम असिस्टेंट की जो कि जुडिशरी है UT of Jammu and Kashmir, वहाँ पे पोस्ट एडवर्टीज़ की गई है। सो चलते हैं नीचे। सो डेट ऑफ एप्लीकेशन कब से होगी, कब से आप फॉर्म भर सकते हो, वो है सेकेंड ऑफ सितंबर 2024 से और लास्ट डेट फर्स्ट अक्टूबर 2024 रहेगी और फी लास्ट सबमिशन डेट भी यही रहेगी फर्स्ट अक्टूबर 2024। ये चीज़ें आप देख लेना। बाकी देखेंगे लेवल फोर पोस्ट जो जूनियर असिस्टेंट की है उसकी टोटल पोस्ट आपको kashmir डिवीजन में 81 और jammu डिवीजन में 126, टोटल 207 पोस्ट एडवर्टीजमेंट उसकी की है jammu and kashmir High Court ने। और यहाँ पे जो एलिजिबिलिटी उन्होंने रखी हुई है वो है ग्रेजुएशन। जिस बच्चे ने भी ग्रेजुएशन की होगी, चाहे वो साइंस से बिलोंग करता होगा या फिर आर्ट्स से, किसी भी स्ट्रीम से, लेकिन उसकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए और उसमें उसको सिक्स मंथ का एक कंप्यूटर एप्लीकेशन मतलब कंप्यूटर डिप्लोमा होना चाहिए छः महीने का, तभी वो अप्लाई कर सकता है इस पोस्ट के लिए। jkssb यहाँ पे आपसे कंप्यूटर में डिप्लोमा नहीं मांगते थे, यहाँ पे आपको डिप्लोमा होना चाहिए सिक्स मंथ का एटलीस्ट। और उसकी बाद बात करेंगे तो सेकंड जो पोस्ट है वो हमारे पास स्टेनोटाइपिस्ट की है, लेवल फाइव पोस्ट है ये, और इसकी टोटल थर्टी पोस्ट जो है वो kashmir डिवीज़न में है, फोर्टी जो है वो jammu डिवीज़न में है। और यहाँ पे ग्रेजुएशन आपको होनी चाहिए मिनिमम क्वालिफिकेशन किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। और सेकंड ये है कि आपको डिप्लोमा होना चाहिए शॉर्ट हैंड में, टाइपिंग, टाइपराइटिंग में फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट में, और जहाँ पे आपकी स्पीड सिक्सटी वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए शॉर्ट हैंड में, और थर्टी वर्ड्स पर मिनट आपको कंप्यूटर कीबोर्ड पे होनी चाहिए। ये चीज़ इसके लिए, ये एलिजिबिलिटी उन्होंने स्टेनो टाइपिस्ट के लिए रखी है। उसके बाद सिस्टम ऑफिसर, ये टोटल एक ही पोस्ट है, इसके लिए आपके, आपके पास जो क्वालिफिकेशन है M C A, B, B E, B tech जो है वो स्टूडेंट्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और नेक्स्ट बात करेंगे स्टेनो System assistant level two post है, टोटल चार ही पोस्ट हैं इसकी और इसके लिए आपका बैचलर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन में होना चाहिए, सिक्सटी परसेंट आपके मार्क्स होने चाहिए, या फिर कोई भी बच्चा जिसने बीएससी की होगी वो भी अप्लाई कर सकता है, लेकिन उसको पीजी में कंप्यूटर का एक साल का डिप्लोमा होना चाहिए, या फिर बीटेक किसी ने किया, सॉरी जिसने डिप्लोमा किया हुआ है कंप्यूटर में तो पॉलीटेक किया हुआ है, वो भी इसमें अप्लाई कर सकता है और उसका कंप्यूटर साइंस होना चाहिए, कंप्यूटर इंजीनियरिंग में उसने किया हो। उसके बाद बात करते हैं इसमें इन्होंने एज एज जो रखी गई है वो ओपन के लिए forty years in case of open categories के लिए 43, 42, ये देख सकते हो फिजिकली चैलेंजेड कैंडिडेट्स और एक्स सर्विस के लिए 48। उसके बाद एक इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो यहाँ पे फ़ी रहने वाली है आपकी वो कितनी रहेगी, यानी इस फॉर्म के लिए आपकी फ़ी जो होगी वो चाहे कैंडिडेट्स कैटेगरी से बिलोंग करे या जनरल से, तो वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर कैंडिडेट इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। और उसके बाद डायरेक्ट हम जाते हैं जो सिलेबस इसका है, जो ऑलरेडी पहले इन्होंने निकाला था, ऑलमोस्ट मुझे लगता है यही रहने वाला है। तो इन्होंने कहा था जो स्टेनो की बात करते हैं तो इसके लिए qualifying short hand typing test होगा, जो कि उसको डिक्टेट किए जाएंगे वहाँ पे 300 वर्ड्स और 5 मिनट्स, जिसमें आपको 60 वर्ड्स पर मिनट आपको वहाँ पे कंप्यूटर पे टाइप करने हैं। और यहाँ पे और 10 मिनट्स जो होंगे उसमें 30 वर्ड्स पर मिनट वो कीबोर्ड पे कर सकता है। ये रखा गया है स्टेनो के लिए। अगर बात करेंगे इसके जूनियर असिस्टेंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट, इसका जो स्ट्रक्चर रहने वाला है टेस्ट का वो रहेगा, इसमें ऑनलाइन टेस्ट आपको करवाया जाएगा और 80 मार्क्स होंगे यहाँ पे और 80 मिनट्स आपको अलाउ किए जाएंगे। 80 मिनट्स में 80 क्वेश्चंस आपको करने हैं। और यहाँ पे जो बच्चा ये नहीं कि वो रिटर्न क्वालिफाई कर गया तो वो पोस्ट के लिए क्वालिफाई कर जाएगा, आपको रिटर्न के बाद इंटरव्यू होगा 20 मार्क्स का, तो इसमें वन इज़ टू फाइव बच्चों को लिया जाएगा। यानी अगर 200 पोस्ट है तो आपको 1000 बच्चों को एप्लीके इसके लिए वाइवा जो होगा, इंटरव्यू होगा, उसके लिए बुलाया जाएगा। सो उसमें से फिर 201 को सिलेक्ट किया जाएगा। सो, उसके बाद देखेंगे कंप्यूटर बेस्ड और क्वेश्चंस वही होंगे जो मैंने अभी बोला। हाँ, एक बात यहाँ पे है, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होगी। देखो कितना डिफरेंट है from that of JKSSB। और एप्ली रेशो जो होगा वन इज़ टू फाइव होगा, फाइव इज़ टू वन वो वहाँ पे आपको बुलाएंगे। और सिलेबस की बात कर लें, जो उनका प्रीवियस सिलेबस ये था कि यहाँ पे जनरल इंग्लिश के 30 मार्क्स थे, जनरल नॉलेज और करंट के 25, basic concepts of computer 15 और job related related to courts, high courts वगैरह जो भी जुडिशरी के रिलेटेड होगा वहाँ पे 10 मार्क्स आपको इस uh, से पूछे जाएंगे। तो ये सारा जो उसका सिलेबस है, सिलेबस भी बिल्कुल different from that of Jammu and Kashmir service selection board से अलग है। तो यहाँ पे एक अपर हैंड मिल रहा है उन बच्चों को जो बिलोंग करते थे, जिनका मैथ्स इतना स्ट्रांग नहीं था, रीजनिंग नहीं थी, यानी वो आर्ट्स से बिलोंग करते थे, तो उनको भी एक अपर हैंड यहाँ पे मिल रहा है। सो।
ये आप देख सकते हो syllabus same like that of वही है इंग्लिश में जो चीज़ें पूछी जाती हैं, आर्टिकल्स, टेंसेस, इडियम, साइनोनिम्स, एंटोनिम्स, ये सारी चीज़ें वही है। कंप्यूटर में वही है, बेसिक करंट रहेगी और ये आप देख सकते हो। सो ये था इस पोस्ट के लिए और बाकी जो अपडेट होगा इसकी पीडीएफ बाद में हम उसमें Telegram channel पे शेयर कर देंगे। सो मिलते हैं कल। ओके, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।